नमस्कार दोस्तों, मैं तेजपाल सिंह कपूरथला आज की इस वीडियो में कुछ जानकारी देना चाहता हूं। दोस्तों, दो साल पहले जब ये वायरस का बहुत ज़्यादा हो हल्ला हो रहा था, तब हमने तय किया था कि एक संगठन बनाएं। उस संगठन का नाम हमने रखा था cure by Mother Nature Foundation. Cure by Mother Nature के नाम पे दो तीन व्हाट्सएप ग्रुप हैं और एक टेलीग्राम ग्रुप है। बहुत सारे लोग उस ग्रुप में जुड़े। उन सब लोगों की ये इच्छा थी कि हम एक संगठन बनाएं जो लोगों की ऐसी विपदाओं में, ऐसी आपदाओं के समय में मदद कर पाए। तो उस संगठन को, उसकी फॉर्मेशन, उसको बनाना, उसकी रजिस्ट्रेशन, उसके सारे जो काम थे, लीगल जो डॉक्यूमेंट थे, उसका पैन कार्ड, उसका जीएसटी नंबर या जो भी मतलब टैन नंबर होता है, पैन नंबर होता है, वो सारी चीज़ें, क्योंकि उस कोविड के दौरान कामकाज बहुत कम होता था, समय लगा, ये दो साल लगभग उसको रजिस्टर्ड होके आने में लग गए। तो अब अब हमने वो संगठन एक्टिवेट कर दिया है। संगठन संगठन एक्टिवेट कर दिया है और उसमें मेंबरशिप जारी है। तब बहुत सारे दोस्तों ने ऐसा बोला था कि हम जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार हैं, हम राष्ट्रीय स्तर पे कुछ काम करने के लिए तैयार। कुछ लोगों ने, दोस्तों ने बोला था हम राज्य स्तर पे जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं कि हमारा ये संगठन राष्ट्रीय स्तर पे काम करने के लिए रजिस्टर्ड है, भारत सरकार से रजिस्टर्ड हुआ है। हम पूरे देश में अपनी समितियां बना सकते हैं, अपनी इकाइयां बना सकते हैं। हर राज्य में हमारा यूनिट होगा, हर शहर में हम अपना यूनिट बना सकते हैं। तो ये संगठन करेगा क्या? तो इसमें बहुत क्लियरली मैं आपको बताना चाहता हूं कि हम लोगों को लाइफस्टाइल के बारे में और वातावरण के, पर्यावरण के बारे में जागरूक करेंगे। लाइफस्टाइल के बारे में पहला चीज ये है कि ऐसा हम क्या करें कि हम बीमार ना हों। ये बहुत बड़ी चीज़ है, क्योंकि मैंने ये देखा है पिछले तीन साल के एक्सपीरियंस में, जब से मैं इस फील्ड में हूँ, मैंने देखा है कि लोग बाद में बीमार होने के बाद वो दर दर भटक रहे हैं, कभी किसी पैथी में इलाज करवा रहे हैं, कभी किसी पैथी में इलाज करवा रहे हैं। बहुत परेशानी होती है, पैसा भी जाता है, बहुत सारी डिस्टर्बेंस पूरे परिवार में होती है। तो सबसे पहली चीज़, ऐसा क्या करें कि हम बीमार ही ना हों। उसके लिए हमें अपने लाइफस्टाइल को हेल्दी बनाना होगा। एक अच्छा लाइफस्टाइल ही इस चीज़ की गारंटी बन सकता है। और हमने ये देखा है पिछले एक्सपीरियंस में या DR. BISWAROOP राय जी से जो हमने सीखा है कि अगर हम एक अच्छा लाइफस्टाइल अपनाएंगे तो हम कभी बीमार नहीं होंगे।
कम से कम लाइफस्टाइल डिजीज हैं जो बीमार नहीं होंगे का अर्थ दूसरे शब्दों में ऐसा नहीं है कि हमें बुखार नहीं होगा, हमें लूज मोशन नहीं होंगे, वो बीमारियाँ नहीं हैं। जो लाइफस्टाइल डिजीज हैं, शुगर है, ब्लड प्रेशर है, थायराइड है, किडनी फेलुअर है, लीवर फेलुअर है, पथरी है, रसौलियाँ, ये कैंसर जैसे रोग, हम इन रोगों से बच सकते हैं। मैंने पहले भी कई बार बोला है कि अगर आप किसी डॉक्टर, बड़े से बड़े डॉक्टर के पास जाएं, उससे पूछें कि अगर क्या कोई ऐसी दवा है जो मैं लगातार खाता रहूं और मुझे कैंसर ना हो, क्या कोई ऐसी दवा है जो मैं लगातार खाता रहूं मुझे HEART ATTACK ना हो, क्या कोई ऐसी दवा है जो मैं लगातार खाता रहूं मेरी किडनी फेल ना हो, तो ऐसी एक भी दवा नहीं है। अगर इन लोग इन चीज़ों से हमें बचना है तो हमें केवल जानकारी हासिल करनी होगी, किस तरह का लाइफस्टाइल हो, किस तरह का जीवन हम जिएं ताकि हम इन रोगों से दूर रहें, ये रोग हमारे करीब ना आ पाए। पहली चीज़। वैसे भी मैंने देखा कि हम रोगियों का इलाज कर रहे हैं, हम रोगियों को ठीक कर रहे हैं, उधर से नए रोगी रोज बन रहे हैं। तो इसका मतलब है हम कभी भी ऐसा सपना नहीं देख सकते कि हमारा देश किसी समय रोग रहित हो जाए, हमारे सभी लोग निरोग हो जाएं, ऐसा सपना हम देख ही नहीं सकते। इसलिए सबसे पहली चीज जो है वो है लोगों को बीमार होने से रोकना। तो उसके लिए हम जागृति मुहिम चलाएंगे, गांव-गांव में, शहर-शहर में बड़े-बड़े कार्यक्रम करेंगे, सेमिनार करेंगे, जागृति प्रोग्राम करेंगे, ताकि लोगों को हम समझा पाएं कि सबसे अच्छी चीज़ ये है कि हम बीमार होने से पहले ही अपने लाइफस्टाइल को ठीक कर लें और हम बीमार ना हों, एक स्वस्थ जीवन, लंबा जीवन जिएं। दूसरी चीज़ कि अगर हमें समय रहते ये सारी चीज़ें नहीं पता चली, हम बीमार हो ही गए तो क्या करें? बीमार हो ही गए तो आपको एक सही रास्ता चुनना होगा, क्योंकि इस मामले में भी मैंने देखा है कि लोगों को पता है कि डायलिसिस से किडनी ठीक नहीं होती, लेकिन मजबूरी है वो डायलिसिस करवाने लग जाते हैं। लोगों को पता है कि कीमोथेरेपी से कैंसर ठीक नहीं होता, बल्कि पेशेंट की मौत जल्दी होती है। कीमोथेरेपी पूरे शरीर के सिस्टम को डिस्टर्ब कर देती है, फिर भी लोग करवाते हैं। तो सही रास्ता क्या है? सही रास्ता यह है कि हम जैसे ही हमें कोई लक्षण आता है, जैसे ही हमें सिम्टम्स आते हैं, तो हम अपना खाना पीना बदल लें, अपना लाइफस्टाइल थोड़ा चेंज कर लें। हमारा शरीर हर बीमारी को रिवर्स कर सकता है, वो कितनी भी गंभीर है और वो कितनी भी कौन से ऑर्गन में है, उस बीमारी का नाम क्या है, ये सारी चीज़ें मायने नहीं रखती। जैसे ही हम अपने शरीर को एक अच्छा न्यूट्रिशन देते हैं, एक अच्छा माहौल देते हैं, हमारा शरीर सारे रोगों को रिवर्स कर लेता है। तीसरी जो चीज़ है जिस पे हम काम करेंगे वो है हमारा पर्यावरण।
अगर हमने पर्यावरण को ध्यान में नहीं रखा, अगर हमने पर्यावरण को इसी तरह से, क्योंकि मानव ही एक ऐसा प्राणी है जिसने कुदरत के साथ बहुत ज़्यादा छेड़छाड़ की है और किसी जीव ने इतनी छेड़छाड़ कुदरत के साथ नहीं की, इसीलिए मानव ही एक ऐसा प्राणी है जो सबसे ज़्यादा बीमार है और कोई प्राणी इतना बीमार नहीं है। तो हमें कुदरत को बचाना होगा, कुदरत के करीब रहना होगा। जैसे जैसे हम नेचर से दूर जा रहे हैं, हम ज़्यादा बीमार, ज़्यादा दुखी हो रहे हैं। तो इसीलिए इस संगठन का नाम भी क्योर बाय मदर नेचर, कुदरत माँ के द्वारा इलाज। जैसे ही हम कुदरत माँ की गोद में चले जाते हैं, कुदरत माँ हमें ठीक करना शुरू कर देती है। तो इस संगठन जिसका नाम मैं फिर से बताना चाहता हूँ, cure by Mother Nature Foundation इसका नाम है। और एक ऐप है, Kutumb App पे हमने इस संगठन का ग्रुप बना दिया है। उस ऐप में आपको बहुत सारे दोस्त हैं जिनको लिंक मिला होगा और मैं यूट्यूब इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी वो लिंक डाल दूंगा। उस लिंक पे आप क्लिक कीजिए, कोई फीस नहीं है अभी, कोई इसमें शुल्क नहीं है। आप उस ऐप से जुड़ सकते हैं और दूसरे लोगों के साथ आपको एक रेफरल लिंक मिल जाएगा। वो लिंक आप दूसरे लोगों के साथ शेयर करेंगे तो आप बहुत सारे लोगों को जोड़ सकते हैं। हम दो दिन पहले इस ऐप को शुरू किया था और 117-18 लोग जुड़ चुके हैं। बहुत बहुत अच्छी ग्रोथ है। तो पहले 100 लोगों को जोड़ना ही मुश्किल होता है, अब 100 से 1000, 1000 से 10,000, 10,000 से 1 लाख होना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। हम बहुत तेजी से ग्रो करेंगे और हम केवल इन चीज़ों को अवेयरनेस का काम तो करेंगे ही, हम लोगों को जागृत तो करेंगे ही, और ये सारा कुछ निःशुल्क होगा, एक भी रुपया किसी से नहीं लेंगे हम, कोई फीस नहीं लेंगे। ये सारा का सारा काम हम डोनेशन के सहारे करेंगे। जिन लोगों के पास पैसा है, जो लोग दान करना चाहते हैं, जो लोग दूसरे लोगों की मदद करना चाहते हैं, जिनके पास पैसा है लेकिन समय नहीं है समाज सेवा के लिए, वो लोग उसी ऐप के ऊपर ही डोनेशन का बटन है, उस बटन पे जाके आप इक्यावन रुपए से लेके आप उसके ऊपर जितना भी डोनेशन जो आपको आसानी से आपकी जेब में से आप निकाल सकते हैं, ताकि हम समाज की सेवा कर पाएं, लोगों की सेवा कर पाएं। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो ना तो HIIMS हॉस्पिटल में जा सकते हैं, ना वो उनके पास हजार रुपया किसी को फीस देने लायक पैसा भी नहीं है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो पहले एलोपैथी में चले गए और सारा पैसा लुटा चुके हैं।
जो लोग इस संगठन के साथ जुड़ेंगे हम उनका फ्री इलाज करेंगे, एक पैसा किसी ट्रीटमेंट का नहीं लेंगे, पूरा का पूरा ट्रीटमेंट हम फ्री करेंगे। ये अलग बात है कि क्या हम उनको डीआईपी डाइट, फल सब्जियां या जो भी डाइट में देना है, क्या हम वो भी प्रोवाइड करवा पाएंगे, वो इस बात पे निर्भर करेगा कि हमारे पास चंदा फंड कितने हैं। अगर हमारे पास सफिशिएंट फंड्स होंगे तो हम ये करेंगे कि जो लोग इतने ज़्यादा गरीब हैं कि वो फल भी खरीद के नहीं खा सकते, हम उन लोगों को वो डाइट भी प्रोवाइड करवाने की कोशिश करेंगे। तो मैं निवेदन करना चाहता हूँ, पहली बात इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए। दूसरी बात, ये तीनों मुद्दे ऐसे हैं जिन पे अलग-अलग लोग तो काम कर रहे हैं, इंडिविजुअल्स काम कर रहे हैं, जैसे DR. BISWAROOP राय बहुत बड़ा काम कर रहे हैं इस पे, और बहुत सारे डॉक्टर अमर सिंह आज़ाद हैं और डॉक्टर अवधेश पांडे हैं, बहुत सारे लोग हैं जो इंडिविजुअली काम कर रहे हैं, लेकिन संगठन कोई नहीं है। ऐसा कोई संगठन नहीं है जो इन मामलों को लेके जागृति का प्रोग्राम चला रहा हो और ये सारा कुछ फ्री में हो, मुफ्त में हो, क्योंकि ये हमारे समाज का मतलब एक नियम होना चाहिए, क्योंकि जानवरों से इंसान इसीलिए अलग होता है। अगर हम अपने समाज की परवाह नहीं करते हैं, अपने आसपास की परवाह नहीं करते हैं, अगर किसी को दुखी देख के हमारा दिल दुखी नहीं होता है, अगर किसी की मदद करने के लिए हम हाथ आगे नहीं बढ़ाते हैं, तो हमारा इंसान होना बेकार है। हम जानवरों से अलग नहीं हो सकते। तो इसीलिए जिन लोगों के पास बहुत सारा पैसा है वो थोड़ा पैसा डोनेट कर सकते हैं और हम उन लोगों की मदद कर सकते हैं जिन लोगों के पास कुछ भी नहीं है, जिन लोगों के पास पेट भर खाना खाने के लिए भी पैसा नहीं है, उन लोगों की मदद की जा सकती है। तो पहली चीज़, आप इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए। दूसरी चीज़, आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है Kutumb App का, उस ऐप लिंक को क्लिक करके खुद उस ऐप में जुड़ जाइए और आपको वहाँ रेफरल लिंक, आपका ID कार्ड भी मिलेगा, आपको बकायदा ID कार्ड भी मिलेगा, वहाँ से प्रिंट भी निकलवा सकते हैं, आप किसी को भी दिखा सकते हैं कि मैं cure by Mother Nature Foundation का सदस्य हूँ। और दूसरी चीज़ कि हमें चाहिए पदाधिकारी जो इस संगठन को चला पाए। हमें ऐसे लोगों की ज़रूरत है। पहले तो नेशनल लेवल की जो जिम्मेदारी, नेशनल टीम में, राष्ट्रीय टीम में हमें कुछ लोगों की ज़रूरत है। बहुत सारे सभी पद खाली हैं अभी। उसके बाद राज्य स्तर पे अलग-अलग राज्यों में हमें बहुत सारे ऐसे लोगों की ज़रूरत है जो जिम्मेदारी निभा पाएं बिना किसी स्वार्थ के।
निस्वार्थ सेवा कर पाएँ। और फिर हमें हर शहर लेवल पे, गांव लेवल पे ऐसे लोगों की ज़रूरत पड़ेगी जो लोग लोगों में ये जागृति फैला पाएँ, ताकि हम अपने देश के लोगों को जो डॉक्टरों द्वारा दवाओं के नाम पे, इलाज के नाम पे हमारे लोगों की लूट हो रही है, बुरी तरह से लोगों का शोषण हो रहा है, उस शोषण से हम अपने देश के लोगों को बचा लें। कैंसर से मौतें हो रही हैं, इतना पैसा लगाने के बाद भी पेशेंट की जान नहीं बच पा रही। और दूसरी तरफ बहुत सिंपल सा तरीका है, हम अपना लाइफस्टाइल चेंज करेंगे, थोड़ा सा, बहुत थोड़ा खर्चा होता है डाइट पे, और हम पेशेंट की किडनी ठीक हो जाती है, कैंसर ठीक हो सकता है, सारी चीज़ें रिवर्स हो रही हैं। तो बस यही निवेदन है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस संगठन से जुड़ें और दूसरे लोगों को इस संगठन से जोड़ें, ताकि हम पूरे देश में एक क्रांति की शुरुआत कर पाएँ कि हम लोगों को बीमार होने ही नहीं देंगे। अगर लोग बीमार हो भी गए तो हम उनको एक ऐसा रास्ता दिखाएंगे कि वो कोई पैसा खर्चे बिना या बहुत कम पैसों में कुदरती तरीके से बिना दवाओं के अपना इलाज करवा पाएँ। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, मेहरबानी। मैं बहुत जल्द मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ।